Hello friends, Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Egg Biryani की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Egg biryani बनाने के लिए हमने यहाँ पर बॉईल किए हुए सात अंडे लिए हैं। इसमें हम ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और दो चुटकी नमक। और इन मसालों को अंडों पर अच्छे से कोट कर लेंगे। तो अंडों पर मसाले अच्छे से कोट हो जाए, उसके बाद हम इसे प्रिक करेंगे। तो अंडों को प्रिक करने के लिए आप छुरी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या फिर फोक का इस्तेमाल कर लें, क्योंकि हम इन अंडों को फ्राई करेंगे। तो ऐसा करने से क्या होगा कि जब अंडों को फ्राई करेंगे तब ये फटेंगे नहीं और जो भी मसाला है वो अंडों के अंदर अच्छे से पहुंच जाएगा। तो बिरयानी बनाने के लिए हमने पैन में आठ टेबलस्पून तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें अंडे ऐड कर देंगे। पहले अंडों को हम तेल में फ्राई करेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। तो अंडों को हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे और इसकी साइड्स को चेंज करते हुए हर तरफ से इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और अंडों को तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक इस पर मसाले की एक क्रिस्पी लेयर ना आ जाए। तो आप देख सकते हैं कि दो से तीन मिनट तक तेल में फ्राई करने के बाद अंडों पर मसालों की एक क्रिस्पी लेयर आ चुकी है। तो इतना ही हम इनको फ्राई करेंगे और तेल में से निकाल लेंगे। तो जिस पैन में हमने अंडों को फ्राई करके निकाला है उसी में हम कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि एक तेज़पत्ता, दो दालचीनी, एक बादियान का फूल और दस काली मिर्च। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून जीरा। कुछ सेकंड्स तक खड़े मसालों को तेल में सोटे करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर। और टमाटर को हम तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़े सॉफ्ट ना हो जाए। तो एक से दो मिनट तक तेल में फ्राई करने के बाद आप देख सकते हैं कि टमाटर थोड़े सॉफ्ट होने लगे हैं। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून बिरयानी मसाला। बिरयानी मसाला आप किसी भी ब्रांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर बिरयानी मसाला ना हो तो आप हाफ़ टी स्पून गरम मसाला ऐड कर दें। एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, एक टीस्पून छोटी हरी मिर्च का पेस्ट, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर।
डेढ़ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून नमक या फिर स्वाद अनुसार नमक। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम मसालों को तब तक भूनेंगे जब तक इनका कच्चापन दूर ना हो जाए। तो देखिए, मसालों का कच्चापन दूर होने तक हमने मीडियम फ्लेम पर इनको दो मिनट तक भून लिया। इस स्टेज पर हम इसमें दही ऐड करेंगे। तो दही ऐड करते वक्त हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और यहाँ पर हमने छः टेबलस्पून दही ली है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और दही के साथ इन मसालों को पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि इसमें दही ऐड करने के बाद हमने इसे लो फ्लेम पर अच्छे से पका लिया है। सारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं और इसका तेल भी सरफेस पर आने लगा है। इस स्टेज पर हम इसमें फ्राई की हुई प्याज ऐड कर देंगे। तो हमने बिरयानी के लिए पहले से पाँच मीडियम साइज़ की प्याज को तेल में गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई करके रखा हुआ है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे कवर करके लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए और पकाएंगे। तो प्याज ऐड करने के बाद हमने इसे कवर करके लो फ्लेम पर कुछ देर तक और पका लिया। तो हमने जो बॉईल करके फ्राई किए हुए अंडे रखे हैं वो इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमने अंडों में पहले से कट्स लगाए हैं, इसलिए अंडे फ्राई करते वक्त बिल्कुल भी फटे नहीं और ये जो मसाला है वो भी अंडों के अंदर तक अच्छे से पहुंच जाएगा। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसकी एक लेयर बना देंगे। तो मसालों की एक लेयर बनाने के बाद हम इसके सेंटर में तीन से चार टेबलस्पून पानी ऐड कर देंगे। ऐसा करने से क्या होगा कि जब हम बिरयानी को दम करेंगे तो इसमें दाग नहीं लगेगा। तो मसालों की एक लेयर बनाने के बाद हम इसमें बॉईल किए हुए चावल ऐड कर देंगे। तो हमने 500 ग्राम बॉईल किए हुए बासमती चावल लिए हैं। तो यहाँ पर एक बात का ध्यान रहे कि हमने चावल को बॉईल करते वक्त इसमें नमक ऐड किया है और हमने जो चावल लिए हैं उसे हमने सिर्फ 80 परसेंट तक ही बॉईल किया है। तो अब हम इस पर चावल की एक लेयर और बना देंगे। मसाले और चावल की एक एक लेयर सेट करने के बाद हम इसमें फूड कलर ऐड करेंगे। तो आप अपनी पसंद से कोई सा भी फूड कलर इसमें ऐड कर सकते हैं। हमने रेड और ग्रीन फूड कलर ऐड किया है। और गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर देंगे।
और एक टेबलस्पून देसी घी ऐड करेंगे। देखिए, घी यहाँ पर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप ना ऐड करना चाहें तो इसे स्किप कर दें। साथ ही में ऐड करेंगे हाफ टी स्पून रोज़ वाटर। आप रोज़ वाटर की जगह केवड़ा वाटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और इसे फ्राई की हुई प्याज से गार्निश कर देंगे और इसे कवर करके लो फ्लेम पर आधे घंटे के लिए दम करेंगे। तो हमने इस बिरयानी को लो फ्लेम पर आधे घंटे के लिए दम कर लिया है। ये देखिए कितनी परफेक्ट Egg Biryani बनकर तैयार हुई है। तो इसे सर्व कर लेते हैं। तो खाने के लिए तैयार है मसालेदार और स्पाइसी Egg Biryani. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें। कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं कि हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।